नमस्कार बच्चों मैं सुरूची सामरिया आपका इकक्षा में स्वागत करती हूं आज आप मेरे साथ कक्षा चार का हिंदी विशय पढ़ रहे हैं और आज हम हिंदी विशय में हमें जलाशे लगते प्यारे पार्ट के भाषा की बात पर आधारित अभ्यास प्रश्णों को हल कर रहे हैं भाषा की बात यानि कि व्याकरन से संबंदित प्रश्ण तो बच्चों देखते हैं हमारा पहला प्रश्ण क्या है पार्ट में अमरित जल जैसे शब्द आएं हैं अमरित और जल शब्द के बीच में ये चिन लगा है इस चिन को यूजक चिन अथार्थ जोड पढ़ने वाला चिन कहते हैं इस पार्ट में आए इस प्रकार के शब्दों को छाट कर लिखिए बच्चों जब आपने कविता पढ़ी होगी तब आपने ध्यान दिया होगा कि आपकी कविता में कुछ ऐसे शब्द आएं हैं जिनके बीच में यह योजक चिन लगा हुआ ह यह योजक चिन क्या करता है यह योजक चिन दो शब्दों को जोडने का काम करता है तो बच्चों आपको क्या करना है आपकी इस कविता में ऐसे जितने भी शब्द आएं हैं जिनके बीच में यह योजक चिन लगा हुआ है उनको छाट कर लिखने हैं देखिए मैंने छाट दीप जहाजी दीप और जहाजी द्वारे द्वारे बच्चो अब हम चलते हैं अगले प्रश्ण की तरफ देखते हैं अगला प्रश्ण क्या है अपने परिवेश में उपलब्द जल के इस्तरोतों की सूची बनाओ उनकी स्वच्चता का ध्यान रखें जल की बचत करें बच्चो यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है कि आपके आसपास मिलने वाले जल के जो इस्तरोत हैं उनका आपको नाम लिखना है तो देखिए राजस्थान में मुख्य जल स्तरोत हैं कुए, तालाब, पोखर, जील और नदियां बच्चो आपको इनकी स्वच्चता का ध्यान रखना है और जल की बचत करनी है चलते हैं अगले प्रश्ण की तरफ देखते हैं क्या है जल के उप्योग क्या क्या है अगर प्रकती में जल नहीं रहेगा तो हमारे जीवन पर क्या प्रभाप पड़ेगा बच्चों यहाँ पर आपसे दो प्रश्ण पूछे जा रहे हैं एक तो यह पूछा जा रहा है कि जल के उप्योग क्या क्या है यानि कि हम जल का किनकिन कार्यों में उप्योग करते हैं और दूसरा प्रश्ण आपसे यह पूछा जा रहा है कि अगर हमारी प्रकरती में जल ही तो क्या प्रभाप पड़ेगा देखिए हम पहले प्रश्न का उत्तर देते हैं जल का उपयोग हम पीने में खाना बनाने में नहाने में कपड़े धोने में घर की साफ सफाई करने में पेड़ पौधों वे खेती की सचाई करने में तथा अन्य अनेक कामों में करते हैं फिर द प्रकरती में जल नहीं होगा तो हमारी प्रकरती नस्ट हो जाएगी और सभी प्राणी प्यास से ब्याकुल होकर मर जाएंगे क्योंकि बच्चों हम जल के अभाब में जिन्दा नहीं रह सकते आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है जल सनरक्षन की उपाय क्या क्या हो सकत अपने से बड़ों से चर्चा करकर लिखी बच्चो जल-सन्रक्षन यानि जल को ध्यान पूर्वक सन्रक्षत करना, इखटा करना यहां पर यह已经 poochा जा रहा है कि हम जल किस प्रकार इखटा कर सकते हैं उसका संरक्षन कैसे कर सकते हैं देखिए जल संरक्षन के लिए निम्न उपाई किये जा सकते हैं देखिए क्या क्या पहला कुए बना कर उन्हें स्वच्छ रखा जाए वर्शा के जल को भूमी के अंदर जाने के लिए भूमी में गहरे टैंक बनवाये जाए जल को बहने से रोके और फाल्तु खर्च ना करें बच्चों हम ये उपाय अपना कर जल का संरक्षन कर सकते हैं बच्चों आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक आओ सीखे भाग प्रथम के पाठ्च है हमें जलाशे लगते प्यारे के भाशा की बात पर अधारित अभ्यास प्रश्णों को हल किया मुझे पूरा विश्वास है कि आपको इन सारे प्रश्णों के उत्तर बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे नमस्कार बच्चों